स्वागत आपका मेरी यूट्यूब चैनल सूरतियेक रेसेपीज में आज हम देखेंगे लसूनी ग्रीन गुटाला की रेसेपी ये बहुत ही ज़दा टेस्टी बनती है तो इसे आप आखिर तक ज़रूर देखे सबसे बहले वन डेबल स्पून तेल लेना है अभी तेल को अच्छे से गरम होने देगे तेल गरम हो गया है अब हम इसमें कटा हुआ प्याद मिलाएंगे यहाँ पे मैंने एक छोड़ी सा इसका प्याद लिया है प्याद को हम अच्छे से बूनेंगे जब तक इसका कलर हलका सा बादा मिना हो जाए यहाँ पे गैस की फ्लेम आपको फूल रखनी है अभी इस पे हलका सा कलर आ गया है अब हम इसमें हाफ टीस्पून लेसुन की पेस्ट मिलाएंगे हाफ टीस्पून अदरक और हरीमीज की पेस्ट मिलानी है यह दोनों पेस्ट को भी अच्छे से भून लेंगे ताकि इसका जो कच्चा पन है वो चला जाए अभी प्याज का गलर और गहरा हो गया है तो बस इसी स्टेज पे हम इसमें टमाटर मिलाएंगे यहाँ पर मैंने एक मीडियम सैज का टमाटर लिया है दो लोगों के लिए काफी हो जाए मैं उतनी क्वांटिटी आपको बता रहा हूँ अभी टमाटर को हलका सा भुनने के बाद इसमें हम सारे सुखे मसाले करेंगे तो सबसे फेल इसमें मिलाएंगे 1 फोर्ट टीस्पून हल्दी पावडर उसके बाद मिलेंगे 1 फोर्ट टीस्पून दन्याजीरा पावडर थोड़ा सा काली मिर्च पावडर मिला देंगे 1 फोर्ट टीस्पून जितना उसके बाद गर्म मसाल मिलाएंगे 1 फोर्ट टीस्पून सब कुछ अच्छे से मिला लेंगे अभी ये स्टेट पे गैस कियांज एकदम स्लो कर देनी है और ये जो टमाटर का मिश्रन है उसको हम मैश करते जाएंगे इसे अच्छे से मैश कर लेना है आप चाओ तो मैशर से भी से मैश कर सकते हो अभी सब कुछ अच्छे तरह से मैश हो गया है तो ये स्टेट पे हम इसमें पालक की प्यूरी मिलाएंगे तो ये जो पालक की प्यूरी है उसमें मैंने 100 ग्रम जीतनी पालक ली थी उसको आपको बहुत ये अच्छे उबलते हुए पानी में डाल देना है धय मीट के लिए, डय से तीन मीट के बाद उसको पानी में से निकल देना है, और थंडे पानी में डाल देना है, और उसके बद पानी डाल के उसे पीस लेना है, तो यह जो आपकी पालकी पेस्टे है, उसका कलर बहुत ही बढ़ा ग्रीन आएगा, अब हम इसमें स्वात के अनुसा नमक मिलाएंगे उसके बाद बहुत सारा हरदनिया डाल देंगे सब कुछ अच्छी तरह से मिला लेंगे सब कुछ मिलाने के बाद इसके अदनर हम कच्छा अंड़ा डाल देंगे गैस की आज एकदम दीमी रहेगी और इसे हम अच्छी तरह से पकने लेंगे आप चाहो तो इसकी जगह पे एक हाफ राई बने के भी इसके उपर डाल सकते हो ये जो हाफ राई बनेगी इसके उपर उसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है अब आप देख सकतो हलका से इस अफ़े दोना स्टार्ट हो गया तो बस इसे स्टेज पे हम इसको मिला लेंगे ये स्टेज पे इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है वरने ये भूर जी हो जाएगी हलका सा इसको मिलाने के बाद इसमें हम एक अड़ा को कदुकस कर लेंगे तो यहाँ पे मैंने एक उबलव हो अड़ा लिया है इसे भी हम अच्छे तरह से मिला लेंगे सब कुछ मिलाने के बाद इसमें हम दो टेबल स्पून पानी मिलाएंगे ताकि इसका जो टेंपरेचर है वो भी कम हो जाए और अंडे की जो कुकिंग प्रोसेस है वो भी रूप जाए ये लीजे एक दम बढ़िया हर्याली गोटाला तैयार है लेकिन अभी भी इसमें जो लैसुन का तड़का करना है वो बाकी है वो तड़का के बाद ये डिसका सौथ बहुत ज़ादा बढ़ जाएगा अभी तड़के के लिए हम लेंगे वन टीस्पून तेल आप चाहो तो मखन भी ले सकते हो तेल अच्छे से गरम हो गया है अब हम इसमें वन फोर्ट टीस्पून जीरा मिलाएंगे उसके बाद कटा हुआ लेसुन मिलाएंगे तो यहाँ पर मैंने तीन से चार लेसुन की कल्या ली है इसे अच्छे से मिला देंगे इसका कलर ब्राउन हो जाना चाहिए अब हम इसमें एक सुखिलाल मिच मिला देंगे अभी यह जो तरका है वो इसको हम सबजीवे डाल देंगे यह रेसे पर आप जरूर ट्राई करें बहुत ही स्वादिस पनेंगे और एक मस्तर रेसे पर के साल जल्दी ही मिलेंगे